हेलो एवरीवन, मैं Pragati Pragati simple food channel में आप सबको स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं ककोड़ा का सब्जी। kakoda ki sabji बनाने में जितना आसान है और टेस्टी भी उतना ज़्यादा है। सारे ककड़ों को अच्छे से धो के उसका ऐसे अच्छे से छिलका भी निकालना है। निकाल के पूरा ऊपर वाला जो कांटे कांटेदार जो चीज़ होता है उसको अच्छे से साफ़ कर लेना है। ये देखिए ऐसे ही करना है, पूरा उसका ऊपर वाला हिस्सा निकाल देना है। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, मेरे अगर आप नए देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इससे जब भी मैं नया नया रेसिपी अपलोड करूँगी आप लोगों को उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ये शेयर कीजिएगा। ऐसे इसको बीच से काटेंगे, फिर छोटे छोटे टुकड़ों में उसको काट लेंगे। सारे ककड़े मैंने काट लिया है, अच्छे से पहले धो के फिर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। और दो मीडियम साइज़ के आलू भी छील के इसको भी ऐसे ही मैंने उसी सेम साइज़ में काट लिया है। इसके लिए हमें चाहिए एक मीडियम साइज़ का प्याज कटा हुआ, अदरक लहसुन, हल्दी पाउडर, नमक, टमाटर कटे हुए दो मीडियम साइज़ के, तेल अपने हिसाब से और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। पैन गरम करके उसमें तीन टेबलस्पून तेल डालना है। फिर उसके बाद जो कटे हुए आलू डालना है, आलू को हल्का फ्राई करना है, उसका कलर चेंज होने तक फ्राई, थोड़ा कलर उसका देखिए चेंज हो रहा है। अब हम क्या करेंगे ना, जो ककड़े काट के रखे थे उसको हम डाल देंगे। ककोड़ा डाल के हम उसको अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा सा फ्राई करके उसमें उसके बाद नमक ऐड करेंगे अपने स्वाद के अकॉर्डिंग, और उसके बाद हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और सबको मिला लेंगे। इसको हम अच्छे से मिला के फिर उसको ढक के पकाएंगे तीन से चार मिनट। अब मेरा देखिए थोड़ा पक गया है। अब हमें ढक्कन निकाल के उसको कलर आने तक फ्राई करना है। गोल्डन ब्राउन कलर आने तक उसको हम फ्राई करेंगे। अब ढक्कन निकाल के अच्छे से उसको खुला से जैसे भुजिया बनाते हैं ना वैसे अच्छे से भूज देंगे। फिर दूसरे साइड पे हम अपना मसाला रेडी करते हैं। उसके लिए जितने कटे हुए प्याज थे उसके आधा ले लेंगे, पाँच छः कली लहसुन ले लेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लेंगे, फिर उसमें एक चम्मच से डेढ़ चम्मच जीरा ले लेंगे और वही डेढ़ चम्मच हमें धनिया भी लेना है। और थोड़ा सा पानी डाल के हम उसको फाइन पेस्ट बना लेंगे।
अब हम उसी जार में कटे हुए टमाटर का भी एक प्यूरी बना लेंगे। अब दूसरे साइड हम पैन गरम करेंगे, उसमें तीन बड़े चम्मच हम तेल डालेंगे, उसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जीरा जब चटक जाएगा उसमें जो आधा आधा कटा हुआ प्याज होगा छोटे बारीक कटे हुए वो डाल देंगे। उसको थोड़े देर तक चलाते रहेंगे जब तक उसका कलर चेंज ना हो जाए। अब मेरे प्याज का कलर चेंज हो गया है। हम जो पिसे हुए मसाले रखे थे, जीरा, धनिया, अदरक, प्याज, लहसुन, वो सबको हम ऐड करेंगे। फिर उसको अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद हम हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे। फिर उसको अच्छे से हम मिलाएंगे। इसको हम अच्छे से चलाएंगे जब तक मसाले का कलर चेंज नहीं होता है और उसका तेल छोड़ नहीं देता है। अब हम उसमें टमाटर प्योरी डालेंगे और उसको फिर हम अच्छे से मिलाएंगे। इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। अदरक लहसुन का जो महक होता है ना वो कम हो जाएगा। उसके बाद हम टमाटर को इसको ढक के पकाएंगे, टमाटर का जैसे पक जाए इसमें। अब मैं ढक्कन निकाल के देख रही हूँ, इसका पानी निकल गया है टमाटर का, तो वो अच्छे से और भूनना है। तो ढक्कन हटा के हम उसको फिर चलाते हुए अच्छे से फ्राई। ये सब्जी बहुत कम मसालों में बनता है और ये शरीर के लिए भी कोकड़ा बहुत फ़ायदेमंद है। इसको आप बच्चे बड़े सब अच्छे से खाएंगे, जो नहीं खाने वाले बच्चे भी इसको उंगली चाट के खाएंगे। आप एक बार बना के देखिएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे प्लीज़ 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 लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा सब्जी कैसा लगा। अब इस, हम इसमें ककड़ों को डाल देंगे, आलू और ककड़ों को, और अच्छे से मिलाएंगे और अच्छे से मिला के थोड़ा भूनना है। ये मीडियम फ्लेम में ही भूंजे, नहीं तो नीचे से जलने लगेगा। मसाले में पानी नहीं है इसलिए तो आप इसको अच्छे से मिला लीजिएगा। अब देखिए मेरे कांकड़ों वो भी मसाले से अच्छे से भून गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। ये ज़्यादा पानी वाला तरी वाला सब्जी नहीं है, ये थोड़ा सूखी सब्जी है, तो हम इसमें कम पानी दें। आपको अगर ज़्यादा पानी चाहिए, तरी वाला चाहिए, तो आप ज़्यादा पानी दे सकते हैं। फिर इसको अच्छे से मिला के हम तीन मिनट के लिए ढक के पकाएंगे।
अब मेरा तीन मिनट हो गया है, हम ढक्कन हटा के देख चेक करते हैं सब्ज़ी कैसे बनी है। देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है और उसका महक भी बहुत अच्छा आ रहा है। उसमें हम आधा टीस्पून गरम मसाला ऐड करेंगे और खूब सारा कटा हुआ फ्रेश धनिया पत्ता ऐड करेंगे। अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपको ये ककोड़ा का सब्ज़ी अच्छी लगे तो प्लीज़ एक बार बना के देखिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा। लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, उसका बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। इससे आपको मेरी जितने भी वीडियो मैं अपलोड करूँगी पहले आपका उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thanks for watching.